हिंद महासागर, लाल सागर के बाद पूरे फॉर्म में भारत। अब भूमध्य सागर में फहरा दिया भारतीय नौसेना ने झंडा। तुर्की, पाकिस्तान और अजरबैजान की लगने वाली है लंका, क्योंकि भारत ने ग्रीस और आर्मेनिया के साथ मिला लिया है हाथ। भूमध्य सागर में तैर रहे हैं भारत के बेहद खूंखार वॉरशिप्स। क्या ग्रीस के अथाह तेल और गैस भंडारों तक पहुँच रहा है भारत? दोस्तों, भारत इन दिनों समुद्री लुटेरों और हिंद महासागर में चीनी दखल अंदाजी के बाद भयंकर फॉर्म में चल रहा है। लाल सागर से लेकर अदन की खाड़ी, ओमान की खाड़ी से लेकर अरब सागर और पूरे के पूरे हिंद महासागर पर आज की तारीख में भारतीय नौसेना का राज चल रहा है। घातक मिसाइलों और हथियारों से लैस भारत के करीब 35 युद्धपोत इस वक्त समुद्री लुटेरों और चीन का काल बने हुए हैं। इतना ही नहीं, बल्कि समंदर के अंदर भी भारत की 11 पनडुब्बियाँ इस वक्त पूरी तरह से एक्शन में हैं। यहाँ पर आलम यह है कि भारत के इस एक्शन से एक तरफ जहाँ समुद्री लुटेरे भाग रहे हैं, तो चीन के युद्धपोत भी भारत समुद्री जल क्षेत्र में कदम रखने की जरूरत महसूस नहीं कर रहे। दोस्तों, अब भारत ने एक और एक्शन लेकर चीन के कान ठंडे कर दिए हैं और सबसे खास तो ये कि तुर्की, पाकिस्तान और अजरबैजान की स्थिति भी खराब है, क्योंकि ये देश इस वक्त काफी फड़फड़ा रहे हैं। तुर्की और पाकिस्तान की कारस्तानी से तो आप वाकिफ हैं ही, साथ ही अजरबैजान भी तुर्की और पाकिस्तान का साथ पाकर आर्मेनिया को एक और इलाका कब्जाने की फिराक में है और ऐसा हुआ तो आर्मेनिया का कनेक्शन एशिया से पूरी तरह से कट जाएगा। फिलहाल इस देश को बचाने के लिए भारत आगे आया है और ग्रीस और आर्मेनिया के साथ मिलकर एक बड़ा प्लान तैयार किया गया है। इसके साथ ही भारत के कई युद्धपोत भूमध्य सागर में दस्तक दे चुके हैं। आपका सवाल हो सकता है कि आखिर भारत इस इलाके में क्या करने वाला है? क्या भारत अजरबैजान के खिलाफ खुलकर आर्मेनिया के साथ देने भूमध्य सागर में पहुँच चुका है? दोस्तों, ये सब बताएँगे तो वीडियो के आखिर तक आप बने रहिएगा। भारत ने तैयार किया अजरबैजान के खिलाफ बड़ा चक्रव्यूह, ग्रीस और आर्मेनिया के साथ हाथ मिलाया, बड़ी योजना तैयार की। दोस्तों, हिंद महासागर के बाद भारत के कई सारे युद्धपोत भूमध्य सागर की तरफ रवाना हो चुके हैं। इससे पहले भारत ने ग्रीस और आर्मेनिया के साथ हाथ मिलाया है। माना जा रहा है कि भारत के इस कदम के पीछे तुर्की, अजरबैजान और पाकिस्तान का नापाक गठजोड़ है। ये तीनों देश भूमध्य सागर इलाके में भारत के हितों के खिलाफ काम कर रहे हैं और ऐसे में भारत भी ग्रीस और आर्मेनिया को साथ लेकर अपनी मौजूदगी का एहसास करा रहा है। दूसरी बात यह कि भारत ग्रीस और आर्मेनिया का अपने प्रतिद्वंद्वियों पाकिस्तान, तुर्की और अजरबैजान के साथ पुराना विवाद भी है। अजरबैजान ने हाल ही में आर्मेनिया से नागोर्नो काराबाख का इलाका छीना है। यह इलाका दशकों से आर्मेनिया के नियंत्रण में था। इस इलाके पर अजरबैजान के कब्जे के बाद लाखों की संख्या में आर्मेनिया मूल के लोगों को अपना घर बार छोड़ना पड़ा। इसके बावजूद अजरबैजान अब आर्मेनिया को एक बड़े इलाके पर नजर गड़ाए बैठा है। ये इलाका आर्मेनिया को ईरान के साथ जोड़ता है और अगर इस इलाके पर अजरबैजान का कब्जा हो जाता है तो आर्मेनिया का संपर्क एशिया से भी कट जाएगा। आर्मेनिया पर इसका रणनीतिक रूप से एक बुरा असर पड़ेगा। आर्मेनिया के खिलाफ अजरबैजान की आक्रामकता में तुर्की का पूरा समर्थन हासिल हो रहा है। यही कारण है कि भारत आर्मेनिया को हथियारों से लैस कर रहा है।
यहाँ पर आपको यह भी बता दें कि आर्मेनिया पहले हथियारों को लेकर रूस पर निर्भर हुआ करता था, लेकिन फिलहाल रूस खुद एक बड़े युद्ध में उलझा हुआ है। इस वजह से आर्मेनिया भारत के साथ तमाम तरह के हथियार खरीद रहा है। भारत ने आर्मेनिया को Pinaka multiple barrel rocket launcher, 155 millimetre की तोप और आकाश एयर डिफेंस सिस्टम जैसे कई घातक हथियारों का निर्यात किया है। हालांकि इसके अलावा आर्मेनिया अमेरिका और ईरान के साथ भी अपने रक्षा संबंधों का विस्तार करते हुए उनसे भी हथियार खरीद रहा है। हालांकि दोस्तों, आर्मेनिया जिस तरह से भारत के साथ हथियार की डील कर रहा है, उसमें भी तुर्की, पाकिस्तान और अजरबैजान दिक्कतें पैदा कर रहा है। भारत से डील करने को लेकर तुर्की और अजरबैजान लगातार आर्मेनिया को धमका रहे हैं। इन हथियारों को लेकर जाने के लिए तुर्की, पाकिस्तान और अजरबैजान हवाई रास्ता भी आर्मेनिया को नहीं दे रहा है। इस नई समस्या को देखते हुए भारत ने आर्मेनिया के लिए एक नया रास्ता बनाया है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और कंटेनर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के संयुक्त कार्य समूह हेलकॉन ने आर्मेनिया को रणनीतिक कार्गो निर्यात के लिए एक नया हवाई गलियारा स्थापित किया है। इसे भारत का एक महत्वपूर्ण कदम माना जा रहा है। दोस्तों, आप सवाल कर सकते हैं कि भारत आर्मेनिया के लिए इतना सब कुछ कर कैसे रहा है? आखिर क्या है भारत और आर्मेनिया के बीच गहरा कनेक्शन? आर्मेनिया को बचाने इतनी बड़ी रिस्क क्यों ले रहा भारत? दोस्तों, हाल ही में आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच बड़ा युद्ध हुआ था, जिसमें अजरबैजान ने आर्मेनिया से उसका नागोर्नो काराबाख जैसा बड़ा और अहम इलाका छीन लिया। आपको बता दें कि आर्मेनियाई जो ईसाई हैं, इस क्षेत्र में ईसा से कई शताब्दियों पहले की लंबी उपस्थिति का दावा करते हैं। वहीं अजरबैजान, जिसके निवासी ज्यादातर तुर्क मुस्लिम हैं, इस क्षेत्र के साथ गहरे ऐतिहासिक संबंधों का दावा करते हैं। ऐसे में दोनों देशों के लोग इसे लेकर एक सदी से भी ज्यादा वक्त से संघर्ष कर रहे हैं। इसमें भारत लगातार आर्मेनिया को सपोर्ट कर रहा है। बात आर्मेनिया की करें तो यह दक्षिण काकेशस में स्थित एक ईसाई बहुल राष्ट्र है। इससे भारत के अच्छे संबंध हैं और यह भारत का सहयोगी देश भी रहा है। कुछ वक्त पहले ही आर्मेनिया ने भारत से Pinaka multi barrel rocket launcher समेत टी सी फोर्टी हॉवित्जर की डील की थी। वहीं भारत आर्मेनिया को राजनयिक समर्थन भी देता है। दूसरी तरफ आर्मेनिया का दुश्मन अजरबैजान है और इसकी भारत के दुश्मन पाकिस्तान से अच्छी खासी दोस्ती है। अजरबैजान कश्मीर के मुद्दे पर कई बार पाकिस्तान का साथ भी दे चुका है। यही नहीं, अजरबैजान को तुर्की भी समर्थन दे रहा है। वो अजरबैजान का बहुत करीबी मित्र है। वहीं भारत और तुर्की के संबंध भी अच्छे नहीं रहे। दूसरी ओर पाकिस्तान के तुर्की से काफी अच्छे ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान, तुर्की और अजरबैजान ने 2021 में थ्री ब्रदर्स रक्षा अभ्यास शुरू किया था। ये तीनों देश कश्मीर पर भी साझा रुख रखते हैं। तुर्की कई बार कश्मीर पर पाकिस्तान का साथ दे चुका है। अजरबैजान भी कई मौकों पर कश्मीर के मसले में पाक का साथ दे चुका है और यही वजह है कि विशेषज्ञ आर्मेनिया की हार को भारत के साथ भी जोड़कर देखते हैं। आज उस आर्मेनिया को अजरबैजान ने हराया है, उससे कभी वो हार चुका है। नागोर्नो काराबाख के लोगों ने 1980 के दशक में आर्मेनिया में शामिल होने के लिए वोट किया था। इसके बाद से अजरबैजान के साथ युद्ध छिड़ गया था। 1990 में जाकर आर्मेनिया ने युद्ध जीत लिया। इसके बाद जातीय आर्मेनियाई अलगाववादियों का नागोर्नो काराबाख पर कब्जा हो गया, पर अजरबैजान चुप नहीं बैठा। उसने खुद को ताकतवर बनाना शुरू कर दिया। तेल और गैस निर्यात की वजह से अजरबैजान की अर्थव्यवस्था बेहतर हुई। तुर्की और इसराइल से मदद लेकर इसने अपनी सेना को आधुनिक बनाया।
और 2020 में जाकर इसने आर्मेनिया पर फिर से हमला किया और 90 के दशक में खोए हुए अधिकांश क्षेत्रों पर एक बार फिर से कब्जा कर लिया। अब जिस तरह की स्थिति चल रही है उसे देखते हुए आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच भयंकर जंग फिर से छिड़ सकती है। यही कारण है कि भारत ने भूमध्य सागर में अपने वॉरशिप भेजे हैं और इससे पहले भारत ने ग्रीस और आर्मेनिया के साथ हाथ भी मिलाया है। ग्रीस को भारत ने साथ इसलिए दिया क्योंकि ग्रीस भी तुर्की की वजह से भूमध्य सागर में परेशान है। तुर्की अपनी सीमा के नजदीक स्थित दर्जनों ग्रीक द्वीपों पर अपना दावा करता है। वहीं ग्रीस इस दावे को सिरे से खारिज करता है। तुर्की का यह भी दावा है कि यह द्वीप उसकी सीमा के नजदीक हैं, ऐसे में इस पर उसका अधिकार होना चाहिए। वहीं ग्रीस का कहना है कि वो इस द्वीप का मालिकाना हक रखता है और ऐसे में कोई दूसरा देश ये दावा कैसे कर सकता है। बड़ी बात यह भी कि इन द्वीपों के पास के समुद्री इलाके में गैस और तेल का अथाह भंडार छिपा हुआ है। तुर्की की चाल इन द्वीपों पर कब्जा करके उनका दोहन करना है और दो साल पहले ही एक द्वीप को लेकर ग्रीस और तुर्की आमने सामने आ गए थे। रक्षा विशेषज्ञों का मानना है कि अगर भारत, आर्मेनिया और ग्रीस रक्षा संबंधों को मजबूत करते हैं तो इससे तीनों देशों को फायदा होना है। ये तीनों देश अपने अपने इलाके में अपने दुश्मनों पर भारी पड़ेंगे। पाकिस्तान भी तुर्की की मदद से अपनी सैन्य ताकत को बढ़ा रहा है। पाकिस्तान ने पिछले कुछ साल में तुर्की से कई नौसैनिक जहाज और लड़ाकू ड्रोन भी खरीदे हैं। पूरी दुनिया ये जानती है कि पाकिस्तान के ये हथियार भारत के ही खिलाफ हैं। ऐसे में अगर भारत भी तुर्की और अजरबैजान के दुश्मनों से सहयोग बढ़ाता है तो इससे रक्षा उद्योग को भी बड़ा लाभ मिल सकता है। हालांकि दोस्तों, इसको लेकर आप क्या कुछ सोचते हैं, हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। धन्यवाद।